इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपको एक इंफोर्मेशन दे दू कि चौबिस नेवनवर को पटना के अंदर को रहा है MLM Success Master Workshop और इस workshop में मैं रहूंगा और मेरे साथ होगे पुशकर रासथाखुर यारी इंडिया के टॉप टूप ट्रेनर्स एक साथ एक बंच में होगे अगर अभी तक आपने अपने टिकट बुक नहीं किया तो टिकट बुक क सब लीजे आज आज आईए क्योंकि इस workshop में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है चलिए सीधे लेकर आता हूँ वीडियो पे और topic है कि follow up कहते किसे हैं सबसे पहले तो यह समझना है कि आखिकार follow up है क्या follow up traditionally follow up का मतलब होता है कि सारे doubts को clear करना जितने भी questions है prospect के मन में उनका जवाब देना सखी सही जवाब देना traditionally follow up का यही मतलब है कि आप plan दिखाने के बाद guest के मन में prospect के मन में जितने भी questions होते हैं जो शक है जो डर है उसको जाके clear करते हैं और clear करने के बाद आप उसकी joining के लिए approach करते हैं traditionally इतना ही मतलब है लेकिन अगर आप मुझसे पूचे कि sir आपके अनुसार follow up का क्या मतलब है मेरे sir follow up का मतलब है लोगों को अपने साथ जुड़ने के लिए inspire करना लोगों को inspire करना कि वो business शुरू करें वो आपके साथ जुड़ें और आपके साथ एक नई शुरुआत करें अपने संदगी की inspire अगर आप नहीं कर सकते तो follow up से कोई फायदा नहीं होता आप में से अधिकतर लोग इस बात को बारेंगे कि सारे सवालों का जबाब देने के बाउचूद भी कई बार जुड़नी नहीं आती आप सारे doubts clear कर लीजिए बहुत अच्छे जबाब दे जीए बड़ इच्छे logic दे दीए फिर भी जुड़नी नहीं आती क्योंकि आप inspire नहीं कर पाए मेरे सारे follow-up का मतलब है inspire करना जितनी बाते आप बता रहे हैं उसमें एक बात का ध्यान रखना है कि आप प्रेरित कर पा रहें कि नहीं अगर आप प्रेरित नहीं कर पा रहे जुड़ने के लिए तो फिर काम नहीं होगा follow-up का मतलब ही नहीं बनता follow-up है join कर भा लेना अब आप समझे कि follow up में वो दो सबसे important कौन से काम है जो आपको करने होते हैं हास मैं इस वीडियो में इतना ही बताऊंगा कि दो सबसे important काम कौन से हैं जो follow up में अकर आप ने कर दिया तो आप follow up के mastermind मन जाएंगे और follow up आप से बढ़िया फिर कोई नहीं करेगा और जुआनिंग आप लेके आएंगे पहला काम इमोशनल लॉस को जो इमोशनल लॉस का डर है प्रोस्पेक्ट के दिबाग पे इमोशनल लॉस के डर को इमोशनल गेन के विश्वास में बदलना बहुत गोर से सुनिए इमोशनल लॉस के डर को इमोशनल गेन के विश्वास में बदलना लेकिए बहुत सारे प्रोस्पेक्ट सब network marketing का plan देखते हैं उन्हें अच्छा तो लगता है लेकिन कई जगों से पता चलता है कि networking करने के बाद रिष्टे तूर जाते हैं अपने लोग शक करने लगते हैं और उनको कहीं न कहीं एक emotional loss का डर सताता है तो emotional loss के डर को कैसे आप emotional gain के विश्वास में बदलेंगे अगर आपको emotional loss को emotional gain में बदला नहीं आथा तो फिर आप follow up करेंगे ज़रूर result नहीं आएगा और दूसरी सबसे बड़ी बात कि financial जो loss है इसके डर को financial investment और gain के विश्वास में कैसे बदला है financial loss के डर को financial investment and gain के विश्वास में बदलना ये दो चीज़े आपको सीख नहीं होगी क्योंकि बहुत सारे prospect कई बार इसलिए अपना पैसर नहीं लगाते या join नहीं करते क्योंकि उनको लगता है कि उन्हें loss हो जाएगा financial loss जो उसको डर हो रहा है कि मुझे financial loss होगा आपको ये समझारा है आपको ये विश्वास दिलाना है कि ये loss साब नहीं होने वाला ये investment है और investment हमेशा कुछ रा कुछ game देके जाता है अगर ये दो चीज़े आप समझ गए आपने करना सीख लिया तो आप network marketing के अंदर follow-up के mastermind हो जाएंगे follow-up tremendous लेंगे आपसे बड़िया follow-up कोई नहीं लेगा इस पे विस्तार से मैं बात करूँगा 24th November की workshop में आए अकर आप पटना आ सकते हैं मैं तो कहूँगा कि 24th November का एक दिन निकाल लेजिए क्योंकि ये एक दिन आपकी पूरी जिनीगी को बदलेगा network marketing के अंदर मैं और मेरे साथ पुशकर रास्ता को दो लोग एक साथ एक बंच पे ऐसी synergy अभी तक इंडिया के अंदर नहीं हुई ये पहली बार network marketing के अंदर ऐसा कुछ हो रहा है मैं खौँगा कि आप अगर इस workshop में आगए आपके income, आपके team इन सारी चीजों में 10 गुले रफ्तार के साथ आप बढ़ने लगेंगे बाखी बढ़े रहिए, जमिर रहिए आपके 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 जीतना सुनश्यत है fall-up पे और वीडियो चाहते हैं अगर आप fall-up पे और वीडियो चाहते हैं तो मुझे बताएं, comment में बताएं कि सर्फ fall-up पे और वीडियो बनाएए आज तो मैंने सिर्फ इतना बताए है कि definition क्या है और कौन से दो चीज़े करनी हैं अगर आप और चीज़े पॉल अप के बारे में दानना चाहते हैं और चाहते हैं मैं और वीडियो दोनाओ तो मुझे कमेंट करके बताइए तब तक अपना ख्याल रहिए, बने रहिए, जमिर रहिए क्योंकि आपका जीतना सुलश्यत है, बलते हैं 24 को पटना के अंदर बहुत हो शब्रिया, थैंक्यू, थैंक्स अलाओ